नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी लोगों का। दोस्तों इस वीडियो में हम बात करेंगे कि अगर आपका पीएफ में जो मोबाइल नंबर होता है वो अगर आपका अपडेट नहीं है या फिर आपका वेरीफाई नहीं है तो आपको कैसे उसको वेरीफाई करना है, कैसे उसको चेंज करना है अगर आपके मोबाइल नंबर आपका पीएफ खाते पे अपडेट नहीं है या फिर ऐड नहीं है। दोस्तों इस वीडियो में कंप्लीट जानकारी देंगे। इसके लिए आपको करना क्या होगा, सिंपली आपको अपने मोबाइल में क्रोम ब्राउज़र को ओपन कर लेना है। जैसे आप क्रोम ब्राउज़र को ओपन करेंगे तो यहाँ आपको सर्च बार में सर्च करना है यू ए एन लॉगिन, ये आपको लिख के सर्च कर देना है। यहाँ पर आप यू ए एन लॉगिन लिखना है। इसके बाद आपके सामने जो फर्स्ट वेबसाइट आपको दिखाई दे रही है U N employee provident fund organisation, इसको ओपन कर लेना है। तो यहाँ पर मैंने इसको ओपन करने के लिए क्लिक किया हुआ है। थोड़ा यहाँ पर ये वेबसाइट थोड़ी लेट खुलती है, इसमें थोड़ा काम चलता रहता है तो इसके वजह से थोड़ी लेट खुलेगी। तब तक आप वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें दोस्तों। ऐसे ही नए वीडियो इस वीडियो यहाँ पर मिलते रहते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जो वेबसाइट है यहाँ पर ओपन हो गई है। इसके बाद आपको करना क्या होगा कि आपको अपने मोबाइल के थ्री डॉट पर क्लिक करना है यहाँ पर, और थ्री डॉट पर क्लिक करने के बाद में आपको नीचे की तरफ स्क्रॉल करना है और अपने मोबाइल को डेस्कटॉप साइट कर देना है। तो यहाँ पर मैंने क्लिक कर दिया इसको। इससे क्या होगा कि आपका मोबाइल जो है पूरा कंप्यूटर की तरह ओपन होगा, डेस्कटॉप की तरह चलेगा। अब आपको करना क्या होगा कि यहाँ पर अपना यू ए एन नंबर, पासवर्ड और कैप्चा कोड डाल के आपको साइन इन पर क्लिक कर लेना है। तो यहाँ पर मैं कर लेता हूँ। ये देखिए यहाँ पर आ गया है this site can not be reached, मतलब ये यहाँ पर ओपन नहीं हो रही सक्सेसफुली। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं। यहाँ पर कुछ सेकंड वेट करते हैं, अभी दोबारा से रिलोड कर देता हूँ तो यह ओपन हो जाएगी। यहाँ पे आपके साथ भी अगर ऐसा प्रॉब्लम हो रहा है दोस्तों तो आप कुछ यहाँ पर इसको दोबारा से रिलोड कर लीजिए तो यहाँ पर ओपन हो जाती है। यहाँ पर देख लीजिए आप। अभी आपको मैं यहाँ पर अनकट नहीं करूँगा, सीधा आपको दिखाऊंगा कि कैसे आपको ओपन करना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं अभी ओपन हो जाएगी ये ये देख लीजिए ओपन हो रही है। यहाँ पे साइट ओपन होने में थोड़ी प्रॉब्लम होती है, सभी के साथ में होती है ऐसा, मतलब इस पर थोड़ा चलता रहता है काम मेंटेनेंस का। तो ये काफ़ी बड़ी लार्जेस्ट मतलब वेबसाइट है ऑल ओवर इंडिया में, तो इस वजह से यहाँ पर थोड़ी मतलब लेट ओपन होती है। इसका भी कोई दूसरा सॉल्यूशन भी नहीं है, जब तक कि यहाँ पर ये ओपन मतलब हो रही है तो थोड़ी प्रॉब्लम तो फेस करनी पड़ेगी। तो अभी ओपन हो जाएगी। तो देख लीजिए आपका जो वेबसाइट है ओपन हो गया है, यहाँ पर आप देख सकते हैं। तो इसे मैं दोबारा से यहाँ पर डेस्कटॉप साइट कर देता हूँ, ये मैंने कर दिया। और इसके बाद में यहाँ पर दोबारा से वेबसाइट जो है सेटअप हो जाएगी यहाँ पे। तो अभी इसके नीचे जाना है यहाँ पर, तो यहाँ पर आपको कैप्चा कोड, यूएन नंबर और पासवर्ड डाल के अपना लॉगिन कर लेना है। तो यहाँ से मैं जल्दी से कर देता हूँ।
तो यहाँ पर मैंने अपना जो यू एन है उसको लॉगिन कर लिया है। लॉगिन करने के बाद में दोस्तों आपको सिंपली करना क्या होगा, आपको यहाँ पर मैनेज वाले ऑप्शन पे चले जाना है। तो यहाँ पर आपको मैनेज वाला ऑप्शन मिल जाता है। इसके बाद आपको मिलता है यहाँ पर कॉन्टैक्ट डिटेल, जो सेकंड नंबर पे आपको दिखाई दे रहा है, इस पर आपको क्लिक कर देना है। तो यहाँ पर मैंने क्लिक कर दिया। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपका यहाँ पर ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर दोनों ही आपको दिखाई दे जाते हैं। तो यहाँ पर अभी साइट ओपन हो रही है, यहाँ पर नीचे आपको दिखाई दे जाएंगे। कुछ सेकंड वेट करते हैं अभी। तो इसमें आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है आपका जो मेल है सेकंड तरफ, दूसरी तरफ आपको मेल आईडी दिखाई दे रहा है और नीचे आपको यहाँ पर फर्स्ट दिखाई दे रहा है आधार लिंक मोबाइल नंबर। तो दोस्तों यहाँ पर अपना जो ईमेल आईडी है वो मेरा यहाँ पर वेरीफाइड है। यहाँ पर आप देख सकते हैं, मैं जूम करके दिखाने की कोशिश करता हूँ। यहाँ पर वेरीफाइड लिखा दिखाई दे रहा है ग्रीन कलर में। लेकिन यहाँ पर जैसे ही हम देखते हैं तो आधार मतलब जो नंबर है वो यहाँ पर मतलब लिंक नंबर है वो वेरीफाई नहीं है। तो आपको कैसे वेरीफाई करना है और उसको कैसे चेंज करना है, इसके लिए आपको करना क्या होता है दोस्तों, यहाँ पर आपको सिंपली वेरीफाई टू और चेंज वाले मोबाइल नंबर पे इसको क्लिक कर देना होता है। तो इस पर मैंने क्लिक कर दिया है। जैसे ही मैं इस पर क्लिक करता हूं तो इसके नीचे यहाँ पर बोला जा रहा है कि आपका जो मोबाइल नंबर है उसको आपको यहाँ पर फिल करना होता है। जो भी मोबाइल नंबर है आधार लिंक नंबर होना चाहिए, ये आपको ध्यान रखना है। तो यहाँ पर मैं नंबर फिल कर देता हूँ। नंबर फिल करने के बाद में आपको नीचे यहाँ पर भी उसको री एंटर मोबाइल नंबर पर भी यहाँ पर फिल करना है। इसके बाद में आपको गेट मोबाइल ओ टी पी यहाँ पर आपको क्लिक करना है, जिससे आपका ओ टी पी यहाँ पर आ जाता है। तो यहाँ पर मैं इसको क्लिक कर देता हूँ। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर लिखा हुआ है कि न्यू मोबाइल नंबर, जो भी आपका मोबाइल नंबर है उस पर एक ओ टी पी सेंड किया गया है। उस ओ टी पी को आपको यहाँ पर फिल करना होता है। तो वो आपको अपने मैसेज में देख लेना है कि क्या ओ टी पी आया हुआ है। तो उसको मैं देख के यहाँ पर फिल करता हूँ। तो दोस्तों हुआ क्या है कि वो जो नंबर है, जो नंबर मैंने इसमें लिंक किया हुआ है, मोबाइल आधार नंबर है लिंक, उस पर मेरा रिचार्ज ना होने के कारण यहाँ पर जो ओ टी पी है वो नहीं आ रहा है। एक महीने से मैंने उस पर रिचार्ज नहीं किया हुआ है, इसके वजह से ओ टी पी नहीं आ रहा है। दोस्तों आप यहाँ पर जैसे ही नंबर को फिल करते हैं ओ पिन को, तो आपका जो मोबाइल नंबर है वो यहाँ पर वेरीफाई हो जाता है दोस्तों। इसके बाद में आपको मतलब यहाँ पर वेरीफाई लिख के आ जाता है। तो आप इस तरीके से यहाँ से मतलब अपना मोबाइल नंबर को चेंज कर सकते हैं। फिलहाल मेरे पे ओ टी पी नहीं आया हुआ है क्योंकि मेरे पे रिचार्ज ना होने के कारण पे ओ टी पी या कोई भी एस एम एस नहीं आ रहा है। दोस्तों इन्फॉर्मेशन बिल्कुल जेन्युइन है, आप यहाँ से जा कर के अपना मोबाइल नंबर को अपडेट कर सकते हैं। धन्यवाद दोस्तों, मिलते हैं आपकी नेक्स्ट वीडियो में।